दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों नागरिक शास्त्र अथवा राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अध्ययन के क्रम में इस वीडियो में प्रस्तुत है राजनीतिक दर्शन के अंतर्गत भारतीय एवं पाश्चात्य सिद्धांत और विचारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हम उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल कर रहे हैं जो आगामी परीक्षाओं के लिए अति संभावित और महत्वपूर्ण हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न एक कथन है कि ये निश्चित है कि सरकार की उत्पत्ति बल प्रयोग के परिणामस्वरूप तथा बल प्रयोग द्वारा होती है। ये कथन किसका है? ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, स्पेंसर, गार्नर या रूसो। तो सही उत्तर स्पेंसर। दोस्तों स्पेंसर के अनुसार राज्य सत्ता का उदय व्यक्तियों के भय के फलस्वरूप होता है। राज्य सत्ता के विकास से शक्तिशाली व्यक्तियों का आतंक छा जाता है और इनकी शक्ति से अन्य व्यक्ति जो है भयभीत होने लगते हैं और इस भय के कारण ही शक्तिशाली व्यक्ति उन पर नियंत्रण रखने लगता है। ये नियंत्रण राज्य सत्ता का प्रथम स्तर होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको कानून के समादेश सिद्धांत या कमांड थियरी ऑफ लॉ का उन्नायक कहा जाता है? तो सही उत्तर जॉन ऑस्टिन को। याद रखिएगा दोस्तों, जॉन ऑस्टिन कानून के समादेश सिद्धांत या कमांड थियरी ऑफ लॉ के उन्नायक हैं। ऑस्टिन का कहना है कि कानून उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश है या कानून संप्रभु की आज्ञा या आदेश है। ऑस्टिन के इस परिभाषा में तीन तत्व निहित हैं, संप्रभुता, आदेश और शास्त्र, यानी संप्रभु के आदेश की अवहेलना करने वाले को दंड देने की शक्ति। इस प्रकार ऑस्टिन ने कानून को संप्रभु का आदेश या समादेश माना है। ऑस्टिन ने अपनी पुस्तक में संप्रभुता की एकलवादी अवधारणा का प्रतिपादन किया है। अगला प्रश्न है, किस विचार, यह विचार किस विचारक का है कि युद्ध हितकर है क्योंकि इससे देश प्रेम और राज्य भक्ति की भावना की पुष्टि होती है? ऑप्शन है कौटिल्य, लेनिन, हीगल या माओ। तो सही उत्तर हीगल। दोस्तों हीगल युद्ध का पूर्ण समर्थन करता है। वो युद्ध को एक साधन मानता है जिसका अनुगमन कर राज्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं और अन्य देशों से अपनी मांग मनवा सकते हैं। हीगल ने कहा है कि युद्ध हितकर है क्योंकि इससे देश प्रेम और राज्य भक्ति की भावना की पुष्टि होती है। अगले प्रश्न पर आते हैं। एक कथन है कि अधिकार कानूनों का तथा केवल कानूनों का फल है, बिना कानूनों के कोई अधिकार नहीं, कानूनों के खिलाफ कोई अधिकार नहीं तथा कानूनों से पहले कोई अधिकार नहीं। ये कथन किसका है? बेंथम, डायसी, लास्की या ऑस्टिन का? तो सही उत्तर याद रखिएगा, ये कथन बेंथम का है। और आप सभी जानते हैं दोस्तों कि 19वीं शताब्दी में प्राकृतिक अधिकारों का स्थान कानूनी अधिकारों ने ले लिया। कानूनी अधिकारों के सिद्धांत का मानना था कि अधिकार प्राकृतिक न होकर राज्य की देन होते हैं। इस सिद्धांत का स्पष्टीकरण और व्याख्या हमें बेंथम और ऑस्टिन जैसे कानून शास्त्रियों के विचारों में मिलती है। बेंथम के अनुसार अधिकारों का आधार केवल कानून है। इसके अनुसार कानून और अधिकार अनिवार्यतः एक हैं। कानून उसका वस्तुपरक रूप है और अधिकार व्यक्तिपरक रूप। इसके अनुसार अधिकार की तीन विशेषताएँ होती हैं। एक तो राज्य ही अधिकारों का स्रोत है, यानी अधिकार राज्य से पहले नहीं हो सकते। दूसरा है कि राज्य अधिकारों का संस्थात्मक और कानूनी ढांचा प्रदान करता है। और तीसरा है राज्य ही अधिकारों की रचना करता है, यानी जब कानूनों में परिवर्तन होता है तो अधिकारों में भी परिवर्तन आ जाता है। अगला प्रश्न है, बेंथम के अनुसार विधि का लक्ष्य क्या होना चाहिए, आपको बताना है। तो आप जानते हैं बेंथम उपयोगितावादी विचारक है। उनके अनुसार विधि का लक्ष्य अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख या अधिकतम हित होना चाहिए। बेंथम के अनुसार विधि का लक्ष्य अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख होना चाहिए। बेंथम के अनुसार कानून बनाने वालों को केवल वही कानून बनाने चाहिए जो अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख को बढ़ावा देते हों, और सरकार का कार्य भी इसी उद्देश्य की पूर्ति करना है। इंग्लैंड में उपयोगितावाद के प्रवर्तक जेरमी बेंथम ने लॉक के प्राकृतिक अधिकारों को काल्पनिक सिद्धांत का खंडन करते हुए उपयोगितावाद के अनुभवमूलक आधार पर उदारवादी व्यक्तिवादी विचारधारा का समर्थन किया। बेंथम के अनुसार मनुष्य से ऐसा व्यवहार करना चाहिए जिससे वह अपने सुख को बढ़ा सके और दुख से बच सके। और बेंथम ने सामाजिक समझौते और सामान्य इच्छा के सिद्धांत का खंडन करते हुए तर्क दिया कि समुदाय का हित उसके पृथक पृथक सदस्यों के हितों का योग होता है। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण एक कथन है कि कानून समस्त वासनाओं से रहित विवेक है, यह ईश्वर तथा विवेक की विशुद्ध वाणी है। ये परिभाषा किसने दी है? ऑप्शन है अरस्तु, सेंट थॉमस एक्विनास, मॉन्टेस्क्यू या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर ये परिभाषा अरस्तु की है। अरस्तु के अनुसार कानून समस्त वासनाओं से रहित विवेक है, यानी ये ईश्वर तथा विवेक की विशुद्ध वाणी है। और इस तरह अरस्तु कानून को इच्छा से अप्रभावित विवेक कहकर पुकारता है। वह कानून को न्याय का आधार, विवेक का पर्यायवाची और नैतिकता का राजनीतिक रूप मानता है। इस तरह अरस्तु कानून को ऐसा उच्च कोटि का विवेक मानता है जिसमें किसी प्रकार की वासनाएं, भावनाएँ और प्रलोभन प्रभावित नहीं कर सकती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आप देखिए तीन कथन दिए गए हैं और इसके आधार पर आपको बताना है कि कौन सा कथन या कौन से कथन सही है, कूट के आधार पर बताना है।
पहला है, बेंथम का मानना था कि मनुष्य उपयोगितावाद की अधिकाधिक वृद्धि करते हैं, बिल्कुल सही है। बेंथम महिलाओं के मताधिकार का पुरजोर समर्थन करते थे, तो सही नहीं है। और दार्शनिक उग्रवादी बेंथम के अनुयायी थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और तीन आपके सही हैं। दोस्तों आप देखिए एक और तीन सही है, ऑप्शन बी आपका सही है। बेंथम महिला मताधिकार के संबंध में मौन है, यानी उसके बारे में कुछ नहीं कहते हैं। अगला प्रश्न है, विधि के शासन की आधुनिक संकल्पना को निरूपित करने का श्रेय दिया जाता है किसको? अरस्तु, मॉन्टेस्क्यू, ए वी डायसी या हेरोल्ड लास्की को? तो सही उत्तर ए वी डायसी को। दोस्तों भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह उपबंधित करता है कि भारत राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समानता से या विधियों के समान संरक्षण से राज्य द्वारा वंचित नहीं किया जाएगा। विधि के समक्ष समता वाक्यांश ब्रिटिश संविधान से लिया गया है, जिसे प्रोफेसर ए वी डायसी विधि का शासन या रूल ऑफ लॉ कहते हैं। विधियों का समान संरक्षण वाक्यांश अमेरिका के संविधान से लिया गया है। विधि के समक्ष समता वाक्यांश लगभग सभी लिखित संविधानों में पाया जाता है, जो नागरिकों को मूल अधिकार प्रदान करते हैं। और संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार घोषणा पत्र के अनुच्छेद सात में दोनों वाक्यांश दिए गए हैं। विधि के शासन का अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति जो है ये विधि से ऊपर नहीं है। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है कि डायसी ने किस अवधारणा की श्रेष्ठ व्याख्या की है, आपको बताना है। तो उत्तर है विधि का शासन यानी रूल ऑफ लॉ। दोस्तों ब्रिटिश न्यायवेत्ता ए वी डायसी ने विधि के शासन की अवधारणा की श्रेष्ठ व्याख्या की है। डायसी ने अपनी कृति introduction to the study of the law of constitution में इंग्लैंड के संविधान को विधि के शासन की संज्ञा दी, जो आगे चलकर संवैधानिक शासन का प्रमाण बन गया। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में आप जान लीजिए कि डायसी के विधि के शासन में तीन अर्थ निहित हैं। पहला है कि कानून का उल्लंघन करने पर ही किसी नागरिक को दंड दिया जा सकता है, अन्य किसी आधार पर नहीं। दूसरा है विधि का शासन सब नागरिकों को कानून के समक्ष समानता प्रदान करता है। और तीसरा है इंग्लैंड में विधि का शासन ये संकेत करता है कि यहाँ नागरिकों के अधिकार संविधान द्वारा सुरक्षित नहीं किए गए हैं, बल्कि देश के साधारण कानून में विहित उपचारों के द्वारा उन्हें जो हित लाभ और स्वतंत्रताएं प्रदान की गई है वही यहाँ के संविधान का आधार है। अगला प्रश्न है कि व्यक्ति के शासन की अपेक्षा विधि का शासन अधिक अच्छा होता है, ये कथन किसका है? तो याद कर लीजिए ये अरस्तु का कथन है। दोस्तों अरस्तु ने कहा है कि व्यक्ति के शासन की अपेक्षा विधि का शासन अधिक अच्छा होता है, क्योंकि विधि ऐसा विवेक है जिस पर व्यक्ति की इच्छा का प्रभाव नहीं पड़ता है।
अगला प्रश्न है, मॉन्टेस्क्यू ने किस संस्था की व्याख्या करने में त्रुटि की थी? ऑप्शन है फ्रांसीसी राजतंत्र की व्याख्या, अमेरिकी राष्ट्रपति की व्याख्या, स्विस संसद की व्याख्या या ब्रिटिश संसदीय व्यवस्था की व्याख्या। तो सही उत्तर मॉन्टेस्क्यू ने ब्रिटिश संसदीय व्यवस्था की व्याख्या में त्रुटि की थी। मॉन्टेस्क्यू ने ब्रिटिश संसदीय व्यवस्था की व्याख्या करने में त्रुटि की। मॉन्टेस्क्यू का कहना था कि इंग्लैंड का संविधान शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित है, जबकि शक्तियों का पृथक्करण इंग्लैंड के अलिखित संविधान की विशेषता नहीं है। अगला प्रश्न है, विधि के शासन वाक्यांश में प्रयुक्त विधि पद का अभिप्राय क्या है? ऑप्शन है मानव स्थापित विधि, प्राकृतिक विधि, संविधान के अधिसमय या सामान्य विधि। तो सही उत्तर मानव स्थापित विधि। दोस्तों, विधि के शासन वाक्यांश में प्रयुक्त विधि पद का अभिप्राय मानव स्थापित विधि से है। इस सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति, चाहे उसकी अवस्था या पद जो कुछ हो, देश के सामान्य विधियों के अधीन और साधारण न्यायालयों की अधिकारिता के भीतर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विधि के शासन से निकटतम संबंधित है? न्यायिक सर्वोच्चता, संविधानवाद, मार्शल लॉ या शक्तियों का पृथक्करण। तो सही उत्तर संविधानवाद। दोस्तों, संविधानवाद विधि के शासन से निकटतम संबंधित है क्योंकि संविधानवाद का संबंध नियंत्रण की उस प्रणाली से है जिसमें व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए उचित वातावरण मिले। अगला प्रश्न है, राजनीतिक विचारों के रोमन स्कूल से कौन संबद्ध है? आपको बताना है। टॉमस एक्विनास, सिसरो, बर्क या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर सिसरो। दोस्तों, सिसरो रोमन कानून की अवधारणा को विकसित करने के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने प्राकृतिक कानून के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और घोषित किया कि ये शाश्वत अपरिवर्तनशील है, कोई विधान निर्माता भी इन कानूनों का उल्लंघन नहीं कर सकता। तो याद रखिएगा, राजनीतिक विचारों के रोमन स्कूल से सिसरो संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, दंड का प्रतिकारात्मक सिद्धांत आधारित है किस पर? तो ये बदले के सिद्धांत पर। दोस्तों, दंड का प्रतिकारात्मक या प्रतिशोधात्मक सिद्धांत, जिसको रिट्रीब्यूटिव थियरी कहा जाता है, ये बदला लेने के सिद्धांत पर आधारित है। इस सिद्धांत के अनुसार दंड का उद्देश्य अपराधी से अपराध का बदला लेना है और इस सिद्धांत का आधार जैसे को तैसा, आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत वाला है। दोस्तों, प्राचीन काल में दंड के इसी सिद्धांत को मान्यता प्राप्त थी। कांट और हीगल ने इस सिद्धांत का समर्थन करते हुए दंड को अपराधी के लिए निषेधात्मक उपहार किए कहा है। दंड के अन्य सिद्धांतों में निवर्तक सिद्धांत, सुधारात्मक सिद्धांत और आदर्शात्मक सिद्धांत हैं। सबसे श्रेष्ठ और व्यवहारिक दंड व्यवस्था वह होती है जिसके अंतर्गत प्रतिरोध, निरोध और सुधार तीनों की उचित और संतुलित व्यवस्था हो।
अगला प्रश्न है, जहाँ कानून नहीं है वहाँ स्वतंत्रता नहीं, ये कथन किसका है? तो आप सभी साथी जानते हैं ये कथन जॉन लॉक का है। लॉक ने राज्य की प्रभुसत्ता और उसकी जोर जबरदस्ती की शक्ति को शंका के दृष्टिकोण से देखा और इस पर कानून द्वारा सीमाएं लगाने का प्रयत्न किया। उसके अनुसार कानून और स्वतंत्रता एक दूसरे के विरोधी नहीं है। कानून का उद्देश्य व्यक्ति की स्वतंत्रता को बढ़ाना और सुरक्षित करना है। जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता की आशा नहीं की जा सकती है। और आप जान दे, जान लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, हाब्स ने स्वतंत्रता को कानून को मौन माना है। हाब्स ने स्वतंत्रता को कानून का मौन माना है। मिल ने व्यक्ति की स्वतंत्रता में केवल राज्य का ही नहीं बल्कि समाज, जनमत और रीति रिवाज का हस्तक्षेप भी अनुचित माना है। और मिल के अनुसार व्यक्ति स्वयं पर, अपने शरीर पर और मन पर संप्रभु है। अगला प्रश्न है, कानून सामाजिक आचरण का नियमन करने वाले नियमों का समूह है, ये परिभाषा किसने दी है? तो सही उत्तर ये परिभाषा डिग्बी की है, याद रखिएगा। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। कानून यानी लॉ को परिभाषित करते हुए डिग्बी ने कहा है कि कानून सामाजिक आचरण का नियमन करने वाले नियमों का समूह है। गैटिल के अनुसार कानून प्रतिष्ठित विचारों और आदतों के उस भाग को कहते हैं जिनको शासन की सत्ता और शक्ति का समर्थन सामान्य नियमों के रूप में प्राप्त हो चुका हो। और आस्टिन के अनुसार संप्रभु का समादेश या आज्ञा ही कानून है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित कथनों में कौन सही है आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तीन कथन है, इसमें केवल एक कथन सही है। लॉक ने सरकार और राज्य जैसे शब्दों में भ्रम उत्पन्न किया है, ये सही नहीं है। लॉक सरकार को राज्य से श्रेष्ठ मानता है, ये भी सही नहीं है। लॉक ने सरकार और राज्य में विभेद किया है, बिल्कुल सही। लॉक ने सरकार और राज्य में विभेद नहीं किया है। तो दोस्तों ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। लॉक ने समाज यानी राज्य और सरकार में भेद किया है। लॉक के अनुसार समाज की स्थापना एक सामाजिक प्रक्रिया है जो सामाजिक जीवन के अस्तित्व का मूल कारण है, जबकि सरकार की स्थापना निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए की जाती है। लॉक के अनुसार सरकार भंग हो जाने पर समाज छिन्न भिन्न नहीं होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विचार किसने दिया है कि राज्य विधि का नहीं वरन विधि राज्य का निर्माण करती है? तो ये कथन ह्यूगो क्रैब का है। दोस्तों आप जान लीजिए कि बहुलवादी विचारक संप्रभुता के परंपरागत प्रतिपादकों के विपरीत कानून को राज्य से स्वतंत्र और उच्च मानते हैं। ऐसे विचारकों में क्रैब, डिग्विट, हेनरी मैन का नाम उल्लेखनीय है। क्रैब के अनुसार कोई नियम कानून के रूप में इस कारण मान्य नहीं होता कि राज्य ने उसे बनाया है। जैसे चोरी या मानव हत्या इसलिए अपराध नहीं है कि राज्य ने उसके अपने आदेश द्वारा निश्चित किया है, परंतु इसलिए अपराध है कि समाज की नैतिक बुद्धि उसे अनुचित समझती है। इसी संदर्भ में क्रैब ने कहा कि राज्य विधि का नहीं वरन विधि राज्य का निर्माण करती है। इस प्रकार के विचार डिगविट ने भी दिए हैं। अगला प्रश्न है, कानून राज्य का पूर्ववर्ती है और राज्य से ऊपर है, ये निम्नलिखित में से किसका मत है? अब देखिए, Leo Duguit, F W Maitland, Hugo Crabbe या केल्सन। तो सही उत्तर लियो डिगविट। दोस्तों, फ्रांसीसी विचारक लियो डिगविट प्रमुख बहुलवादी विचारक हैं। बहुलवादियों के अनुसार कानून राज्य से स्वतंत्र और उच्च होते हैं। डिगविट की मान्यता है कि विधि राजनीतिक संगठन यानी राज्य से स्वतंत्र, उससे श्रेष्ठ और पूर्णकालिक होती है। विधि राज्य को सीमित करती है, जबकि राज्य विधि को सीमित नहीं करता है। अगला प्रश्न है, कानून नियमों का वह समूह है जिसे राज्य मान्यता देता है और न्याय व्यवस्था के प्रशासन में लागू करता है, ये परिभाषा किसका है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, कानून नियमों का वह समूह है जिसे राज्य मान्यता देता है और न्याय व्यवस्था के प्रशासन में लागू करता है, ये सालमंड द्वारा दी गई परिभाषा है। सालमंड ने कानून या विधि को परिभाषित करते हुए कहा कि कानून नियमों का वह समूह है जो राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त है और जिसे राज्य न्याय व्यवस्था के प्रशासन के उपयोग में लाता है। सालमंड के अनुसार समस्त विधि संग्रह को अधिनियमित विधि के रूप में बदलने की प्रक्रिया को संहिताकरण कहते हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक युग में पुलिस राज्य की धारणा पुरानी पड़ गई है, इसका कारण क्या है? तो आप जान लीजिए, इसका कारण कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है। दोस्तों, आधुनिक युग में पुलिस राज्य की अवधारणा पुरानी पड़ गई है, इसका कारण कल्याणकारी यानी वेलफेयर स्टेट का उदय है। कल्याणकारी राज्य में सबके लिए समान अवसर प्रदान करना, अमीरों और गरीबों के बीच अंतर कम करना और जीवन स्तर को ऊपर उठाना जैसे आधारभूत तत्व शामिल हैं। अगला प्रश्न है, प्लेटो ने निम्नलिखित पुस्तकों में किसमें मिश्रित संविधान की अवधारणा का जो है उल्लेख किया है? The Republic, the Laws, Statesman या पॉलिटिक्स? तो सही उत्तर the laws में। दोस्तों, यूनानी दार्शनिक प्लेटो ने अपनी कृति the laws में राज्य के पतन के कारणों का अध्ययन करने के बाद मिश्रित संविधान की अवधारणा का प्रतिपादन किया है। प्लेटो ने राज्य के पतन का प्रमुख कारण अति के सिद्धांत को बताया है। प्लेटो कहता है कि एक मिश्रित संविधान या राज्य में राजतंत्र और प्रजातंत्र का सम्मिश्रण रहता है और ऐसा मिश्रित राज्य ही अस्थायी हो सकता है और विकास का प्रेरक तत्व बन सकता है। अगला प्रश्न है, दितांत का क्या अर्थ है? तो आप जानते हैं दितांत यानी तनाव शैथिल्य, और ये शब्दावली शीत युद्ध के दौरान आई थी। दितांत एक फ्रांसीसी शब्द है, इसका अर्थ तनाव में कमी या शिथिलता है। दितांत का अर्थ कदापि ये नहीं कि महाशक्तियों के वैचारिक या अन्य प्रकार के मतभेद समाप्त हो गए हैं। दितांत की विशेषता ये है कि दोनों के बीच वैचारिक मतभेद या शक्ति संघर्ष की प्रतियोगिता के बावजूद उनमें विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग बना रहता है और दितांत शब्द का प्रयोग विशेष रूप से तत्कालीन विश्व की दो महाशक्तियों यानी अमेरिका और सोवियत संघ के बीच तनाव में कमी के संदर्भ में किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व राजनैतिक दलों का नहीं है? देखिए, ऑप्शन है संगठन, मौलिक सिद्धांतों से असहमत, संवैधानिक पद्धति या राष्ट्रीय हित। हित तो सही उत्तर मौलिक सिद्धांतों से असहमत। दोस्तों, किसी भी राजनीतिक दल के निर्माण के लिए कुछ तत्वों का होना आवश्यक है। लंबी अवधि के लिए संगठन, मूलभूत सिद्धांतों अथवा नीतियों के बारे में सहमति, संवैधानिक उपायों का प्रयोग और राष्ट्रीय हित की वृद्धि। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक सब के लिए और सब एक के लिए, यानी one for all and all for one, ये सूत्र किस संदर्भ में प्रयुक्त किया जाता है? यूरोपीय संघ, सामूहिक सुरक्षा, संयुक्त राष्ट्र संघ या शक्ति संतुलन। तो सही उत्तर है one for all and all for one, ये कलेक्टिव सिक्योरिटी यानी सामूहिक सुरक्षा के लिए प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, सामूहिक सुरक्षा का अभिप्राय ये है कि किसी राष्ट्र द्वारा किसी अन्य राष्ट्र पर आक्रमण होगा तो बाकी सब राष्ट्र मिलकर उसका मुकाबला करेंगे। अगला प्रश्न है, परंपरागत राजनीति विज्ञान का निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण नहीं है? अमूर्त स्वरूप, काल्पनिकता, दार्शनिकता पर बल या तथ्यों के अध्ययन पर बल। तो सही उत्तर तथ्यों के अध्ययन पर बल। दोस्तों, परंपरागत राजनीति विज्ञान तथ्यों के अध्ययन पर बल नहीं देता, बल्कि व्यवहारवाद नई पद्धतियों, नई तकनीकों, नए तथ्यों और व्यवस्थित सिद्धांत के अध्ययन पर बल देता है। दोस्तों, आप देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। द्वितीय द्वितीय महायुद्ध के बाद परंपरागत राजनीति विज्ञान के विरोध में एक व्यापक क्रांति हुई। इसे व्यवहारवाद नाम दिया गया। व्यवहारवाद की आधारभूत मान्यता ये है कि प्राकृतिक विज्ञानों और समाज विज्ञानों के बीच एक गुणात्मक निरंतरता है। अगला प्रश्न है, प्रभाव की एक विशेषता नहीं है क्या? उसे देखा जा सकता है, उसे देखा नहीं जा सकता, उसे महसूस किया जा सकता है और उसमें द्विसंबंध होता है। तो सही उत्तर है, प्रभाव की एक विशेषता नहीं है कि उसे देखा जा सकता है। प्रभाव या इन्फ्लुएंस की एक विशेषता है कि उसे देखा नहीं जा सकता, उसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है। लासवेल और कापलान जैसे विचारक शक्ति और प्रभाव को समानार्थक मानते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन द्विदल पद्धति का एक लाभ नहीं है? ऑप्शन है अस्थायित्व, पूर्वानुमेय, निर्वाचक की पसंद का सरलीकरण या समाज का मत ठीक ढंग से प्रतिबिंबित होना। तो सही उत्तर है निर्वाचक की पसंद का सरलीकरण। दोस्तों, द्विदल पद्धति का लाभ ये है कि इससे स्थिर अस्था, स्थिर सरकार, अस्थायी नीतियों का निर्माण, शासन का स्वस्थ और रचनात्मक विरोध, पूर्वानुमेय आदि शामिल हैं। द्विदलीय पद्धति में राजनीतिज्ञों में असंतोष की भावना उत्पन्न नहीं होने पाती। वे जानते हैं आज का विरोधी दल कल का शासक दल होता है, इसलिए वे केवल रचनात्मक विरोध करके शासन को सुचारू रूप से नियंत्रित करते हैं। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि राष्ट्र दैविक आदर्श की अभिव्यक्ति और उसका रहस्योद्घाटन है? राष्ट्र दैविक आदर्श की अभिव्यक्ति और उसका रहस्योद्घाटन है, ये कथन किसका है? देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन देख लेते हैं, विपिन चंद्र पाल, अरविंद, महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर। तो सही कथन ये अरविंद का कथन है। अरविंद घोष राष्ट्रवाद और मानवीय एकता से ओतप्रोत एक राष्ट्रभक्त थे। इनका विचार गरम दली नेता तिलक, लाजपत राय, पिल्लई, केलकर आदि के विचारों से मेल खाता है। उन्होंने वंदे मातरम में प्रकाशित एक लेख में लिखा कि राष्ट्रवाद राष्ट्र में निहित दैवी एकता का साक्षात्कार करने की उत्कट अभिलाषा है। इस एकता के अंतर्गत राष्ट्र के सभी अवयव जो है भूत या साक्षात्कृत कर लिया गया है और सामाजिक क्षेत्र में भी अपने को क्रियान्वित किए बिना नहीं रह सकता। तो एक बार फिर से याद रखिए, राष्ट्र दैविक आदर्श की अभिव्यक्ति और उसका रहस्योद्घाटन है, ये महर्षि अरविंद या अरविंद घोष का कथन है। अगला प्रश्न है, किसके अनुसार आक्रामक राष्ट्रवाद के चार प्रमुख तत्व थे? स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और निष्क्रिय प्रतिरोध। तो सही उत्तर ये बाल गंगाधर तिलक के अनुसार। दोस्तों आप जान लीजिए, बाल गंगाधर तिलक के अनुसार आक्रामक राष्ट्रवाद के चार प्रमुख तत्व थे स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और निष्क्रिय प्रतिरोध। तिलक के राष्ट्रवादी विचार वेदांत के आध्यात्मिक एकता और मानवीय एकता और पश्चिमी राष्ट्रवादी विचार को मैजिनी, बर्क, मिल और विल्सन से प्रभावित हैं। तिलक ने गोखले और रानाडे जैसे उदारवादी विचारकों की आलोचना किया, जो ये मानते थे कि ब्रिटिश शासन भारत के लिए सकारात्मक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सही है? तो यहाँ पर तीन कथन गलत हैं, एक कथन सही है। प्रशासन का मध्यवर्ती सोपान सहायक अभिकरण कार्य सौंपता है, गलत है। सहायक इकाइयां प्रमुख कार्यकारी की सहायता करती हैं, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी आपका सही है। सहायक इकाइयाँ प्रमुख कार्यकारी की सहायता करती हैं। इनका कार्य तथ्यों को इकट्ठा करना, महत्वपूर्ण विषयों के विचार के लिए कार्यपालिका के सम्मुख प्रस्तुत करना है और इनकी सेवा प्रधान सेवा न होकर गौण सेवा होती है। और बिलोबी ने इन सेवाओं को संस्थामूलक अथवा गृह प्रबंध संबंधी क्रियाओं के नाम से पुकारा है।
अगला प्रश्न एक टिप्पणी है या यूँ कहें कि एक कथन है। जैसे ही हम ऑस्टिन की रूखी पर वैधानिक धारणा से दूर जाते हैं, वैसे ही हम भ्रम में पड़ जाते हैं। ये टिप्पणी किसने की है? लॉक, गैटेल, लिकाक या हॉलैंड? तो सही उत्तर लिकाक। दोस्तों, संप्रभुता के अनेक रूपों के वर्णन के प्रकरण में उसके वैधानिक और राजनैतिक रूपों की तुलना में वैधानिक संप्रभुता के समर्थन में लिकाक द्वारा ये वक्तव्य दिया गया कि जैसे ही हम ऑस्टिन की रूखी पर वैधानिक धारणा से दूर जाते हैं, वैसे ही हम भ्रम में पड़ जाते हैं। एक बात जो बिल्कुल साफ है वो ये तथ्य है कि संप्रभुता ही कानूनी है जो एक वकील और न्यायाधीश द्वारा मान्य है। एक सुव्यवस्थित राज्य के लिए जरूरी है कि उसमें वैधानिक संप्रभु की सर्वोच्च सत्ता हो, जिसकी आज्ञाएँ अधिकांश नागरिक स्वभावतः मानते हों, और लिकाक से ही मिलता जुलता कथन गैटेल का भी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप देखिए चार कथन दिए गए हैं इस प्रश्न में और कूट के आधार पर इसका उत्तर आपको देना है। हीगल और ग्रीन सहमत नहीं है किस पर? देखिए, अब देखिए राज्य की नैतिक प्रकृति के विषय में, राज्य के युद्ध लड़ने के अधिकार के विषय में, व्यक्ति द्वारा राज्य के विरोध के विषय में या इच्छा को राज्य का आधार मानने के विषय में। तो सही कथन इसमें आपसे पूछा गया हीगल और ग्रीन किस बात पर सहमत नहीं है। तो आप देख सकते हैं राज्य की नैतिक प्रकृति के विषय में दोनों ही सहमत हैं। और यहाँ पर देखिए राज्य के युद्ध लड़ने के अधिकार के विषय में दोनों सहमत नहीं हैं। और देखिए व्यक्ति द्वारा राज्य के विरोध में नहीं सहमत हैं और इच्छा को राज्य का आधार मानने के विषय में, ये इच्छा को राज्य का आधार मानने के विषय में आप जान लीजिए दोनों सही हैं। तो दो और तीन जो है इस मुद्दे पर सहमत नहीं है। राज्य के युद्ध लड़ने के अधिकार के विषय में और व्यक्ति द्वारा राज्य के विरोध के विषय में ये दोनों सहमत नहीं हैं। दोस्तों, युद्ध की आवश्यकता के संबंध में ग्रीन हीगल से सहमत नहीं। ग्रीन युद्ध को अपूर्ण राज्य का लक्षण मानते हैं, जबकि हीगल सकारात्मक अच्छाई। हीगल व्यक्ति को राज्य का विरोध करने का अधिकार नहीं देता क्योंकि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, और ग्रीन व्यापक सहमत के आधार पर विद्रोह करने का अधिकार देता है। अगला प्रश्न है, हीगल ने नागरिक समाज को देखा है किस रूप में? देखिए ऑप्शन है विशिष्टता के प्रभाव क्षेत्र के रूप में, स्वतंत्रता के प्रभाव क्षेत्र के रूप में, सार्विकता के प्रभाव क्षेत्र के रूप में या सामंजस्य के प्रभाव क्षेत्र के रूप में। तो सही उत्तर सार्विकता के प्रभाव क्षेत्र के रूप में। हीगल ने नागरिक समाज को सार्विकता के प्रभाव क्षेत्र के रूप में देखा है। हीगल के राजनीतिक दर्शन का आधार विश्वात्मा का विचार है और विश्व में पाई जाने वाली समस्त जड़ और चेतन वस्तुएँ इसी विश्वात्मा से निसृत हुई हैं। विश्वात्मा का धीरे धीरे विकास होता रहता है और सबसे पहले जड़ जगत में इसकी अभिव्यक्ति होती है, फिर परिवार, समाज जैसी सामाजिक संस्थाओं में इसका प्रकटीकरण होता है। अंत में विश्वात्मा राज्य के रूप में प्रकट होती है। अगला प्रश्न है कि किसने इस नियम का प्रतिपादन किया है कि कर्मचारी एक दूसरे के लिए कार्य उत्पन्न करते हैं? ये लोक प्रशासन से संबंधित है। ऑप्शन है Max Weber, Northolt Parkinson, Ramsey Muir या पीटर ड्रकर। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा नॉर्थयोट पार्किंसन। दोस्तों, लंदन इकोनॉमिस्ट में 16 नवंबर 1955 को एक सिद्धांत का प्रकाशन हुआ जिसका मूल विषय था कि आकार के बढ़ने पर काम की मात्रा कम होती है। इस प्रकाशन ने सबको आश्चर्य में डाल दिया। ये नियम पार्किंसन के नियम से पुकारा जाता है। इसका अर्थ है कि काम में वृद्धि न होने पर भी कर्मचारी वर्ग की संख्या बढ़ती चली जाती है। पार्किंसन ने इसके कई कारण दिए हैं। नौकरशाही में अपना प्रभाव बढ़ाने की इच्छा, नौकरशाही संख्या में वृद्धि करके अपना काम हल्का करना चाहती है और नौकरशाही अपने कार्यों को अनावश्यक रूप से बढ़ा लेती है, फिर कार्मिकों की संख्या में वृद्धि करके अपना आकार बढ़ा लेती है। इस तरह कर्मचारी एक दूसरे के लिए कार्य उत्पन्न करते हैं और ये नियम पार्किंसन लॉ के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केसी वियर द्वारा प्रतिपादित व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ क्या है? तो सही उत्तर है, व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ है कि दूसरी संस्थाओं की बढ़ती हुई शक्तियों की तुलना में व्यवस्थापिकाओं की शक्तियों में या उनकी स्थिति में उतार होना। दोस्तों, केशी वियर ने अपनी पुस्तक लेजिस्लेचर में एक अध्याय व्यवस्थापिकाओं के पतन को जोड़ा है। इनके अनुसार व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ है कि दूसरी संस्थाओं की बढ़ती हुई शक्तियों की तुलना में उनकी स्थिति में उतार यानी ह्रास हुआ है। अगले प्रश्न पर आते हैं, नेतृत्व के सिद्धांत के रूप में पारिस्थितिक दृष्टिकोण का प्रतिपादन किसने किया है, आपको बताना है। मिलेट द्वारा, टीड के द्वारा, बर्नार्ड के द्वारा या लिविंगसन द्वारा। तो सही उत्तर मिलेट द्वारा। दोस्तों, आप जान लीजिए, नेतृत्व के सिद्धांत या थियरी ऑफ लीडरशिप के रूप में पारिस्थितिकी दृष्टिकोण का प्रतिपादन मिलेट द्वारा किया गया था। मिलेट के अनुसार नेतृत्व प्राय परिस्थितियों के अनुसार बनता या बिगड़ता है। मिलेट ने नेतृत्व की दो आवश्यक परिस्थितियाँ बताई हैं, राजनीतिक और संस्थागत।
अगला प्रश्न एक कथन है कि हमारी राजनीतिक प्रणाली में मंत्री जो एक उच्च राजनीतिक पद का अध्यक्ष होता है केवल काठ की गुड़िया के समान है, ये कथन किसका है? ऑप्शन है George Bernard Shaw, Munro, Morrison या रैमजे मेयर। तो ये कथन मुनरो का है। मुनरो ने कहा था कि हमारी राजनीतिक प्रणाली में मंत्री जो एक उच्च राजनीतिक पद का अध्यक्ष होता है केवल काठ की गुड़िया के समान है। अगला प्रश्न है, पचास वर्षों के मतभेद और एक दशक की अनिश्चितता के बाद दो पुराने शत्रु अब साझेदार बन गए हैं, ये किसने कहा है? ऑप्शन है Bill Clinton, Lord Robertson, George W Bush या मिखाइल गोर्बाचोव। तो सही उत्तर जॉर्ज डब्ल्यू बुश। दोस्तों ये कथन जॉर्ज डब्ल्यू बुश का है, जिसे उन्होंने वर्ष 2002 में नाटो संगठन के इटली सम्मेलन में कहा था। इस सम्मेलन में एक नाटो रूस संयुक्त परिषद का निर्माण किया गया, जो रूस और नाटो के मध्य संयुक्त परियोजनाओं और सुरक्षा मुद्दों को क्रियान्वित करने का प्रमुख राजनयिक उपकरण है। इस सम्मेलन में ही जॉर्ज बुश ने कहा था कि 50 वर्षों के मतभेद और एक दशक की अनिश्चितता के बाद दो पुराने शत्रु अब साझेदार बन गए हैं। आप जान लीजिए कि नाटो एक सैन्य गठबंधन है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। अगला प्रश्न है, युद्ध की स्थिति राज्य के व्यक्तित्व की सर्वशक्तिमत्ता को प्रकट करती है, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर हीगल। दोस्तों हीगल एक आदर्शवादी विचारक है और इसके विचारों को उग्र आदर्शवाद के रूप में शामिल किया जा सकता है और उसके विचार पूरी तरह से राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत हैं। वो राष्ट्रीय राज्य का समर्थन करता है और उसे मानव संगठन का सर्वोच्च रूप मानता है, किसी भी अंतर्राष्ट्रीय अथवा विश्व संस्था को स्वीकार नहीं करता। राज्य के इसी सर्वशक्ति गुण को वो इस रूप में कहता है कि युद्ध की स्थिति में राज्य की अपने व्यक्तित्व में सर्वशक्तिमत्ता प्रकट हो जाती है। देश और मातृभूमि उस समय ऐसी शक्ति बन जाते हैं जिनके सामने व्यक्तियों की स्वतंत्रता निरर्थक हो जाती है। और इसकी व्याख्या बारकर इस रूप में करते हैं कि युद्ध के समय में व्यक्ति की अपनी कोई इच्छा नहीं रह जाती और वह राष्ट्र को बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे देता है, जो व्यक्ति की स्वाधीनता को पूर्ण रूप से समाप्त कर देती है। अगला प्रश्न है, असंलग्नता को अनैतिक कहा गया था किसके द्वारा? तो सही उत्तर जॉन फोस्टर के द्वारा। जॉन फोस्टर डलोस डलेस के द्वारा दोस्तों असंलग्नता को अनैतिक कहा गया। दोस्तों ये पूर्व अमेरिकी राज्य सचिव थे जॉन फोस्टर डलेस, इन्होंने असंलग्नता को अनैतिक कहा। डलेस ने उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ उनसठ तक राष्ट्रपति आइजनहावर के अधीन संयुक्त राज्य सचिव के रूप में कार्य कहा, किया था।
अगला प्रश्न, राजनीतिक दल ही देश में तानाशाही के उदय से हमारी रक्षा का सबसे बड़ा साधन है, ये कथन किसका है? मैकाइवर, फाइनर, ब्राइस या लास्की? तो सही उत्तर ये कथन लास्की का है। राजनीतिक दल देश में तानाशाही के उदय से हमारी रक्षा का सबसे बड़ा साधन है, ये लास्की का कथन है। वास्तव में राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण कहा जाता है। प्रोफेसर मुनरो ने कहा है कि लोकतंत्रात्मक शासन दलीय शासन का दूसरा नाम है। मैकाइवर ने कहा है कि जिस राज्य में दल प्रणाली नहीं होती उसमें क्रांति ही सरकार को बदलने का एकमात्र तरीका है और दल प्रणाली से क्रांति की आवश्यकता नहीं होती और संवैधानिक तरीके से शासन में परिवर्तन किया जा सकता है। अगला प्रश्न और आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न है, बेनेडिक्ट एंडरसन ने राष्ट्र की कौन सी विशेषता बताई है? ऑप्शन है एक प्रतिदिन के जन्म संग्रह के रूप में, एक कल्पित समुदाय के रूप में, हमारे युग के भ्रम के रूप में या एक सामाजिक संविदा के रूप में। तो बेनेडिक्ट एंडरसन ने एक कल्पित समुदाय के रूप में राष्ट्र की विशेषता बताई है। दोस्तों, बेनेडिक्ट एंडरसन का जन्म 26 अगस्त 1936 को एक सामाजिक राजनीतिक अध्येता के रूप में उनकी पहचान है। उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित इनकी पुस्तक इमेजिन्ड कम्युनिटीज़ में इनको ख्याति प्राप्त हुई। इसमें इन्होंने राष्ट्र को एक कल्पित समुदाय माना और राष्ट्रवाद से संबंधित अवधारणाओं को समृद्ध करने का प्रयास किया और इनका जन्म चीन में हुआ था और वर्तमान में ये आयरिश नागरिक हैं और कार्नेल विश्वविद्यालय के प्रोफेसर भी हैं। तो दोस्तों, आप जान लीजिए बेनेडिक्ट एंडरसन ने राष्ट्र की, राष्ट्र को एक कल्पित समुदाय के रूप में माना है। तो ये था आज का वीडियो राजनैतिक विचारधाराओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ आदि परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।